Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह का डबल बॉर्डर इजी तरीके से किस तरह से बनाते हैं वो बताऊंगी। ये आप इसको सिंपल निटिंग मशीन और ब्रदर निटिंग मशीन दोनों में बना सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस तरह से हम सेंटर में से एक नीडल आगे करेंगे और जितने भी नीडल आपको चाहिए वो आप आगे कर लेंगे। एक एक नीडल का बीच में गैप रहेगा और एक एक नीडल हमारी पीछे रहेगी। फिर कैरेज को हम राइट साइड लाएंगे और कैरेज में धागा लगा के एक सिलाई लगाएंगे। अभी जो फर्स्ट रो हमने लगाई है वो टेन नंबर पे लगाई है। अब हम इसमें हुक और वेट लगा लेंगे इस तरह से। अब हम कैरेज का नंबर जो है जितने पे आपको बॉर्डर बनाना है अपनी वूल के अकॉर्डिंग सेट कर लेंगे। मैं इसको सेवन नंबर पे सेट कर रही हूँ। अगर आपकी पतली वूल है तो आप फाइव नंबर पे भी सेट कर सकते हो। जितना चौड़ा आपको बॉर्डर चाहिए, जैसे मुझे टेन सिलाइयों का बॉर्डर चाहिए तो इसमें मैं ट्वेंटी सिलाइयाँ लगाऊंगी कि क्योंकि ये हमारा डबल बॉर्डर बनेगा। तो इस तरह से मैं ये ट्वेंटी सिलाइयाँ लगा लेती हूँ। आप इससे कम या ज़्यादा भी अपनी वूल के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। फिर हमें इसको वेट को हटाना है और जो हुक है उस लगी हुई रहने देंगे, उसको नहीं हटाएंगे। बीच में इस तरह से रोड रखेंगे और जो पीछे वाली नीडल है, एक एक जो सब पीछे की हुई है, जो अभी हमने बनाई है वो नहीं, उसके पीछे वाली जो नीडल है उनको हम इस तरह से आगे कर लेंगे इस तरह से। अब ये जो हमारी हुक में फंदे लगे हुए हैं इनको हम ये जो हमने अभी नीडल्स आगे की इसमें लगा लेंगे इस तरह से। मैं थोड़ा नीचे से आपको दिखाती हूँ इस तरह से। इसमें हमें ये ध्यान रखना है, ये जो रोड है, जो हुक है इसको नहीं निकालना। अगर इसको निकालेंगे तो सारे फंदे जो है वो खुल जाएंगे। तो बड़ी ही इस तरह से इसको एक एक नीडल, वैसे नॉर्मली हम जब लगाते तो आई जाती है, कुछ नीडल्स रह जाते तो इसको आप इस तरह से मैनुअली इन धागे को इसमें नीडल में लगा सकते हैं। जब ये नीडल में लग जाए उसके बाद ही हम हुक को हटाएंगे और यहाँ पे एक बार चेक कर लेंगे कि सारी नीडल में धागा लग गया है जो हमारे हुक में था या नहीं। फिर हम इस नॉब को पीछे करेंगे, हमें होल्ड आगे करेंगे, होल्ड में नहीं रखना है और हमें टेन नंबर पे करना है। जो बॉर्डर है हमने सेवन नंबर पे बनाया है, अब हम ऊपर को टेन नंबर पे बना रहे हैं। तो इस तरह से हमने कैरेज की सेटिंग भी चेंज कर लिया और इसके बाद हम प्लेन बनाएंगे। और अगर आप कार्ड, वूल बाइंडर मशीन या ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हो तो जो स्क्रीन में नंबर्स हो रहा है उस पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। Online classes simple knitting machine और कार्ड वाली मशीन दोनों की अवेलेबल है। तो इस तरह से ये हमारा सिंगल डबल बॉर्डर जो है वो बन गया है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए। Thank you.